हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपको हमारे यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल वीडियो लेकर आया हूं, जो कि इंडियन रेलवे से रिलेटेड है, वो भी आप लोगों को मैं लाइव दिखाने वाला हूं। सो दोस्तों, आप लोगों का भी पीएनआर सीज़ ना हो जाए। अगर सीज़ हो गया है तो आप ना ही टिकट कैंसिल कर पाएंगे और ना ही ट्रेवल्स कर पाएंगे। इंडियन रेलवे आईआरसीटीसी के तरफ से एक बहुत बड़ा ऑपरेशन चलाया जा रहा है, जो कि अगर आप अपना पर्सनल आईडी से अपना ब्लड रिलेशन को छोड़कर किसी दूसरा कास्ट का टिकट कुछ ज़्यादा ही काट रहे हैं तो आपका भी टिकट सीज हो सकता है। या अगर आईआरसीटीसी आपका पर्सनल आईडी आरपीएफ के पास भेज देती है तो वो आपका पर्सनल आईडी ट्रैक करके आपका घर या दुकान आकर आपको धारा 143 के तहत आपको अरेस्ट भी कर सकती है। सो चलिए गाइस, एक पीएनआर है जो इंडियन रेलवे के तरफ से सीज किया गया है। आज मैं इसी टॉपिक पर वीडियो बनाने जा रहा हूं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं IRCTC rail connect app open कर रहा हूं। अपना 4 digit pin and captcha fill करके लॉगिन कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैं IRCTC rail connect app open कर चुका हूँ। मैं माई ट्रांजैक्शन में जाके इसके बाद माई बुकिंग, जैसे कि आप देख पा रहे हैं गुवाहाटी एक्सप्रेस में मेरा 6 मई 2022 का टिकट है, राजकोट से राजकोट टू बक्सर, 6 मई। देखिए इसमें 4 पैसेंजर का टिकट है, कंफर्म सीट है, कंफर्म सीट जो कि रेलवे की तरफ से सीज किया हुआ है। ऐसे आपको पता नहीं चलेगा, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ये सीज़ किया हुआ है या नहीं। जैसे कि इस टिकट को मैं कैंसिल करना चाहता हूँ, होम पेज पे जाके कॉर्नर में आप देख पा रहे हैं cancel ticket, plan my journey, my booking, PNR inquiry, refund history and cancel ticket पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। कैंसिल टिकट पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हैं हमारा ट्रेन नंबर और नाम आ चुका है, गुवाहाटी एक्सप्रेस राजकोट टू बक्सर 6 मई। मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें 4 पैसेंजर दिख पा रहे हैं। एस फाइव में 34 नंबर, 37 नंबर, 35 नंबर और 38 नंबर। मैं इन सभी को कैंसिल करना चाहता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सेलेक्ट करके कैंसिल कर रहा हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये एरर आ रहा है, this is seized PNR, no cancellation is not allowed. इसका मतलब मेरे को ना ही रिफंड मिलेगा, ना ही मेरा टिकट कैंसिल हो पाएगा, ना ही मैं ट्रेन में जर्नी कर पाऊँगा। तब मैंने आईआरसीटीसी वालों को मैं कॉल किया और अपना पीएनआर नंबर बताया, तो उन्होंने मेरे को कहा कि आप IRCTC का एक वेबसाइट है, एक जीमेल आईडी है जो मैं आपको दे रहा हूँ, आप उस पर मेल करिए, आपका टिकट कैंसिल हो जाएगा। सो मैंने वहाँ भी ट्राई किया, लेकिन वहाँ से भी मेरे को यही रिप्लाई मिला, जो कि मैं आपको वो दिखा रहा हूँ। देखिए, ये मैं अपना PNR नंबर दिखा रहा हूँ, PNR number, date of journey मैंने IRCTC वालों को मेल किया। इसके बाद IRCTC वालों ने उधर से मेरे को कॉल रिटर्न मैसेज किया, रिटर्न मेल किया, और उसमें जो कि आप देख पा रहे हैं this is seized PNR so cancellation not allowed. उन्होंने भी मेरे को सेम यही बात कही। तो दोस्तों मैं चाहता हूं कि आप ऐसा काम ना करें, आप अपना ब्लड रिलेशन का ही सिर्फ टिकट करें, दूसरों का नहीं करें। क्यों दूसरों का अगर करना है तो एजेंट के पास, टेबल एजेंट के पास भेज दें, ताकि वो एजेंट लाइसेंसी आईडी आपको, लाइसेंसी टिकट बना के आपको प्रोवाइड करें, जिससे आप ट्रेन में सफ़र करें, कोई परेशानी कोई दिक्कत नहीं है। सो आई होप ये वीडियो मेरा आपको काफ़ी पसंद आया। अगर पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ताकि हमारा नेक्स्ट अगला वीडियो आप तक पहुंच सके।